गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के the Hindu editorial vocabulary की। माफ़ कीजिएगा, मैं पिछले हफ्ते से लेके वोकैब अपलोड नहीं कर पाया, मेरा लैपटॉप ख़राब था तो मैंने नया परचेज़ किया है। तो मैं कोशिश करूँगा जो प्रीवियस वीक का भी आपका वोकैब बचता है वो भी मैं संडे तक कवर करने की कोशिश मेरी पूरी रहेगी। तो आपको प्रोवाइड करवा दूंगा मैं संडे तक वो वोकैब जो हमारा छूटा है। तो इसके लिए माफ़ी चाहूँगा, प्रीवियस फाइव और सिक्स डेज़ आपको प्रॉब्लम झेलनी पड़ी मेरी वजह से। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की the Hindu editorial vocabulary की। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, थोड़ा मेरा जो वीडियो का रीच है वो यूट्यूब पर बढ़ेगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अदरवाइज़ नहीं आपको फ्रूटफुल या प्रोडक्टिव लगती है वीडियो तो डिसलाइक कर दीजिएगा। पहला हमारा पहले एडिटोरियल से वर्ड है ट्यूमल्ट। ट्यूमल्ट का मतलब होता है जहाँ पे पूरी तरह से अव्यवस्था की स्थिति हो, गड़बड़ी की स्थिति, हलचल, उसे बोला गया है ट्यूमल्ट। ट्यूमल्ट के सिनोनिम्स है turmoil, commotion, uproar, disorder, disturbance. Antonyms है पीस, ऑर्डर, काम और ट्रैंक्विलिटी। अगला हमारा शब्द है श्रीक। श्रीक का वैसे तो मतलब होता है तेज़ तेज़ भागना, दौड़ना, उसे बोला जाता है श्रीक, या फिर जल्दबाजी में कोई काम करना। एडिटोरियल में इसका मतलब लिया गया है विचित्र व्यवहार करने की सेंस में, टिपिकल बिहेवियर, उसे बोला गया है श्रीक। श्रीक के सिनोनिम्स है buzz, sprint, discolour, hasten. Antonym है डिले, आइडल, लैग। अगला हमारा शब्द है कंस्ट्रूड। कंस्ट्रूड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। कंस्ट्रूड का मतलब होता है किसी बात का कोई विशेष अर्थ निकालना, कोई विशेष मतलब लेना, उसे बोला गया है कंस्ट्रूड। कंस्ट्रूड के सिनोनिम से interpreted, explained, expounded, elucidated. Antonyms हैं कॉम्प्लिकेटेड, कंफ्यूज्ड, स्पेकुलेटेड, डिसअरे। अगला हमारा शब्द है स्लैकनिंग। स्लैकनिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। स्लैकनिंग का मतलब होता है ढील दे देना, छूट देना किसी तरह की, रिलैक्स, ढीला पड़ जाना या कमी करना किसी चीज़ में, उसे बोला गया है स्लैकनिंग। स्लैकनिंग के सिनोनिम्स है relax, loosen, diminish, lessen. Antonym से tighten, forward, quicken, struggle. Next हमारा वर्ड है एस्केलेट। एस्केलेट का मतलब होता है किसी भी तरह की कोई समस्या है, कोई परेशानी है तो वो और ज़्यादा बढ़ जाना, समस्या का अधिक गंभीर हो जाना, उसे बोला गया है एस्केलेट, स्थिति का और ज़्यादा बिगड़ जाना। सिनोनिम्स है इंक्रीज्ड, इंटेंसिफाइड, असेंडेड, सोर्ड। एंटोनिम्स है डिक्रीज्ड, लो, बॉटम, डिमिनिश्ड। नेक्स्ट हमारा वर्ड है एट्रीब्यूटेड। एट्रीब्यूटेड का मतलब होता है किसी के कारण कोई चीज़ घटी हो, कारण ठहराना, उत्तरदायी मानना किसी को, या श्रेय देना कि मैं अपनी सफलता का श्रेय किसे दे रहा हूँ। इस कंटेक्स्ट में इस वर्ड का यूज हो सकता है एट्रीब्यूटेड का। एट्रीब्यूटेड के सिनोनिम्स है assigned, ascribed, imputed, charged, credited, awarded. Antonyms है इंडिपेंडेंट, अनरिलेटेड, ऑटोनोमस और डिटैच्ड।
अगला हमारा शब्द है टर्मोइल। टर्मोइल का भी मतलब वही होता है जो ट्यूमल्ट का होता है, ये एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। टर्मोइल का भी मतलब होता है असमंजस की स्थिति, शोरगुल जहाँ पे खलबली हो, हलचल, अनिश्चितताएं हो, अनसर्टेन अनसर्टेनिटीज हो, डिसऑर्डर हो, उसे बोला गया है टर्मोइल। टर्मोइल के सिनोनिम्स है disorder, commotion, chaos, confusion. Antonyms है काम, पीस, ऑर्डर, हार्मनी। डिथर का मतलब होता है किसी भी तरह का निर्णय हम ना ले पा रहे हों, डिसीजन, उलझन हो दिमाग में, किसी चीज़ को करने के लिए हिचकिचाना, उलझन में होना, उसे बोला गया है डिथर। एडिटोरियल में यूज हुआ है वर्ड डिथरिंग। डिथर के सिनोनिम्स है wavering, hesitant, delay, unsure. Antonyms है सर्टेन, डिटरमाइंडेड, आर्जुअस, एब्सोल्यूट। अगला हमारा शब्द है स्टैंस। स्टैंस का मतलब होता है किसी स्थिति विशेष की तरफ हमारा क्या एटीट्यूड है, हमारा क्या व्यवहार है, हमारा क्या दृष्टिकोण है, उसे बोला गया है स्टैंस। स्टैंस के सिनोनिम्स है attitude, posture, view point, stand point, opinion. Antonyms है इनएक्शन, डिफेंस, फैक्ट और अनस्टेडीनेस। अगला हमारा शब्द है इंस्टेंस। इंस्टेंस का मतलब होता है किसी चीज़ का एक एग्जाम्पल, एक उदाहरण, एक मिसाल, उसे बोला गया है इंस्टेंस। इंस्टेंस के सिनोनिम्स है examples, illustrations, samples, case. Antonym है हाइड्स, कंफ्यूज, डिसअरे, डिसऑर्डर। अगला हमारा शब्द है एमिड। एमिड का मतलब होता है किसी भी चीज़ के बीच में, के मध्य में या के दौरान, उसे बोला गया है एमिड। एमिड के सिनोनिम्स है among, between, amidst, during. Antonym है beyond, outside, separate, far away. Next हमारा वर्ड है शैटर्ड। यहाँ से दूसरा एडिटोरियल भी शुरू हो रहा है। हेडिंग आप देख सकते हैं। शैटर्ड तो इजी वर्ड है, सभी को आता होगा। शैटर्ड का मतलब होता है किसी चीज़ को ब्रोकन करना, ब्रोक करना, तोड़ना या तहस नहस करना, नष्ट करना, चकनाचूर करना, उसे बोला गया है शैटर्ड। सिनोनिम्स है broken, smashed, destroyed, crushed, devastated. Antonyms है bold, unbroken, active, brisk. Next हमारा वर्ड है स्ट्रॉन्ग होल्ड। स्ट्रॉन्ग होल्ड का मतलब होता है किसी तरह का कोई दुर्ग, किला या फिर किसी चीज़ पे मजबूत पकड़ होना हमारी, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज हुआ है स्ट्रॉन्ग होल्ड, मजबूत पकड़ होना, that is called strong hold. Synonyms है fort, bastion, citadel, bulwark, defence. ये सारे जो वर्ड हैं सिनोनिम्स है, ये इस किले के ही हैं, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज नहीं हुआ है, पर जो सिनोनिम्स और एंटोनिम्स हैं वो किले या दुर्ग की सेंस में मैंने लिए हैं। इसके मतलब तो मैंने बता दिया आपका स्ट्रॉन्ग होल्ड का क्या मतलब होता है। सिनोनिम्स है फ्रेजिलिटी, शेक, एग्रेस और असॉल्ट। नेक्स्ट हमारा वर्ड है फैनफेयर। फैनफेयर का मतलब होता है धूमधाम से प्रचलन होना किसी चीज़ का, बड़ी धूमधाम से, पब्लिसिटी, उसे बोला गया है फैनफेयर। आप ये इसको पूरा इंग्लिश में पढ़ लीजिएगा, मैंने लिखा है सारा ये। फैनफेयर का सिनोनिम्स है फ्लरिश, शो, फ्लैश, डिस्प्ले और कमोशन। एंटोनिम्स है हाइडिंग, कंसीलमेंट और हश। ये न्यू वर्ड है, नोट कर लीजिएगा फैनफेयर।
नेक्स्ट हमारा वर्ड है रेस्ट। रेस्ट का मतलब होता है किसी से कोई चीज़ छीन लेना या मुश्किल से कोई चीज़ प्राप्त करना, उसे बोला गया है रेस्ट। रेस्ट के सिनोनिम्स है extract, snatch, seize, pull, extort. Antonym से गिव, बैंक, इम्प्लांट, मैक, मेक। अगला हमारा शब्द है इम्पीच्ड। इम्पीच्ड का मतलब होता है न्यायालय में दोषी ठहराना किसी को या किसी तरह का दोषारोपण करना किसी के ऊपर, महाभियोग चलाना, दोषी ठहराना, उसे बोला गया है इम्पीच्ड। इम्पीच्ड के synonyms accused, incriminated, charged, indicted, criticised. Antonym से absolved, accepted, acquired, added. Next हमारा वर्ड है ब्लीक। ब्लीक का मतलब होता है बहुत बुरी हालत में होना, बहुत बुरी स्थिति में होना, निराशाजनक कोई चीज़, उसे बोला गया है ब्लीक। ब्लीक के सिनोनिम्स है grim, dismal, dark, depressing. Antonym से cheerful, bright, encouraging, cheery. Next हमारा वर्ड है इंस्टिगेटिंग। इंस्टिगेटिंग का मतलब होता है किसी को भड़काना, उत्तेजित करना, उकसाना किसी के खिलाफ, उसे बोला गया है इंस्टिगेटिंग। इंस्टिगेटिंग के सिनोनिम्स है provoke, incite, inspire, prompt. Antonym है प्रिवेंट, स्टॉप, हॉल्ट, डिस्करेज। अनसेवरी का मतलब होता है किसी, किसी के बारे में कुछ बुरा भला कहना, कोई ऐसी चीज़ जो मॉरली अनएक्सेप्टेबल हो, बदनामी करना किसी की, या फिर अस्वादिष्ट भोजन, फीका, उसे भी बोला जाता है अनसेवरी। अनसेवरी के सिनोनिम्स है डिस्टेस्टफुल, अनपैलेटेबल, ऑफेंसिव, अनप्लेजेंट। एंटोनिम्स है टेस्टी, डिजायर्ड, गुड और प्लीजिंग। नेक्स्ट हमारा वर्ड है रिटोरिक। रिटोरिक का मतलब होता है बोलने या लिखने की कला, वाक पटुता या वाक चातुर्य, उसे बोला जाता है रिटोरिक। अपनी बात, अपनी बातों से या लिखने से, लिखने की स्किल से या बोलने की स्किल से लोगों को प्रभावित करना, that is called rhetoric. Synonym है oratory, eloquence, bombast, orateness. Antonym है क्वाइट, कंसाइजनेस, डायलेक्ट और जार्गन। नेक्स्ट हमारा वर्ड है एवेंज। एवेंज का मतलब होता है किसी से बदला लेना, किसी तरह का प्रतिशोध लेना, उसे बोला गया है एवेंज। एवेंज के सिनोनिम्स है revenge, retaliate, punish, requite, vindicate. Antonym है फॉरगिव, अब्सॉल्व, एक्विट और अपोलोजाइज। और हमारा लास्ट वर्ड है आज की वोकैबुलरी से चॉपी। चॉपी का मतलब होता है जहाँ पे अस्थिरता हो, जैसे कंटेक्स्ट में तो आप समझ लीजिए मैं किस कंटेक्स्ट में बताना चाह रहा हूँ। अस्थिरता होना, स्थिति में हलचल होना, पूरी हलचल की स्थिति होना, स्थिरता ना होना, अस्थिर या विचलित। इसका जो सारे ये मैंने सिनोनिम्स और एंटोनिम्स लिए हैं वो है पानी की सेंस में। चॉपी वाटर आपने सुना होगा, जैसे उथल पुथल हो रही है पानी में, इमेज से आप समझ सकते हैं, उसे बोला गया चॉपी। सिनोनिम्स है rough, turbulent, stormy, wild, uneven. Antonym है काम, स्मूथ और पीसफुल। तो आज की the Hindu editorial vocabulary में इतना ही। Thank you, thanks for watching.